So guys welcome back to another video. ये जो वीडियो है ये हमारी सिक्सटी फोर्थ वीडियो है और इस वीडियो के अंदर हम लोग जो है वो अपना Sign Up और Login पेज को रिस्पॉन्सिव करने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आ जाता हूँ Sign Up पेज के ऊपर। तो अगर मैं इंस्पेक्ट करता हूँ यहाँ पर और यहाँ पर आप लोग देखो ये कुछ इस तरीके से देखने को मिल रहा है अभी। तो इसको जो रिस्पॉन्सिव करना है वो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से जो है ये हमारा रिस्पॉन्सिव होगा, ठीक है। अभी देखो यहाँ पर मैं आ जाता हूँ, मैं इस तरीके से इसको रिस्पॉन्सिव इस तरीके से ले आता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर आकर मुझे आना है यहाँ पर और 1106 पर मुझे लगानी है मीडिया क्वेरी, ठीक है। मैं इस कार्ड सेक्शन को यहाँ पर बंद कर लेता हूँ, इसको भी बंद कर लेता हूँ और मैं आ जाता हूँ कहाँ पर, मैं आ जाता हूँ Sign Up कंपोनेंट के अंदर, ठीक है। Sign up component dot J S और sign up component dot C S S की फाइल में मैं आ चुका हूँ और यहाँ पर मैं सिंपल लिख देता हूँ responsive responsive sign up sign up component या पेज, आप कुछ भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो मैंने सिंपल लिख दिया रिस्पॉन्सिव Sign Up कंपोनेंट और यहाँ पर लगेगी मीडिया क्वेरी, ठीक है। Screen and maximum width, maximum width अगर तो हो जाती है कितनी, 1106 पिक्सल्स, ठीक है, 1106 पिक्सल्स की। तो क्या करना है, सिंपल सिंपल ये जो हमारा वेलकम टू हेडिंग है, basically welcome to sign up, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं आऊँ और यहाँ पर मैं इसको कॉपी करता हूँ और यहाँ पर मैं पेस्ट करता हूँ, ठीक है। तो इसके अंदर जो मेरा एच टू है बेसिकली उसको मैंने जो हेडिंग है उसको मैंने फॉन्ट साइज दिया हुआ है फोर्टी पिक्सल्स का, ठीक है। फोर्टी पिक्सल्स का जो है वो मैंने फॉन्ट साइज दिया, मैं क्या करूँगा जस्ट थर्टी फाइव कर दूंगा, ठीक है। लेट्स सी, तो ये देखो, ये देखो ये थर्टी फाइव हो चुका है। और इसके बाद मैं यहाँ पर इसको इस तरीके से मैं कहाँ पर अब छोटा करूँगा इसको, मैं छोटा करूँगा इसको एट फोर्टी थ्री पर, ठीक है। एट फोर्टी थ्री पर मैं इसको थोड़ा और छोटा करूँगा। तो सिंपल मुझे क्या करना है, सिंपल यहाँ पर आना है और यहाँ पर लिखना है एट फोर्टी थ्री पिक्सल्स और यहाँ पर आ जाएगा थर्टी पिक्सल्स, ठीक है। तो देखो ये और छोटा हो जाएगा। इसी के साथ साथ यहाँ पर अब मुझे क्या करना है, अब मुझे यहाँ पर आप लोग देखो मैं लगाऊंगा मीडिया क्वेरी कहाँ पर, मैं लगाऊंगा सेवन फिफ्टी पर, ठीक है। सेवन फिफ्टी पर मैं मीडिया क्वेरी लगा दूंगा। अब सेवन फिफ्टी पर जब मीडिया क्वेरी लगेगी तब पता है क्या होगा, ये जो Sign Up पेज है ना मेरा, मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर देखो मैंने अभी इसको क्या किया हुआ है, मैं यहाँ पर आता हूँ और यहाँ पर मैंने दी हुई है डिस्प्ले फ्लेक्स, ठीक है।
और अब मैं क्या करने वाला हूँ, जब ये आएगा कहाँ पर 753 पर, ठीक है, एट द रेट मीडिया मैं 755 पर लगा देता हूँ। Media screen and maximum width, maximum width अगर तो seven fifty, 755 पिक्सल है, ठीक है, 755 पर लगा रहा हूँ मैं, दो वैसे ज़्यादा रख रहा हूँ, ठीक है। तो क्या होगा, हमारा ये जो फ्लेक्स है इसकी जो डायरेक्शन है वो हो जाएगी कॉलम, ठीक है। तो देखना भी यहाँ पर, यहाँ पर जो है कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा अब हमें। तो अब जो है वो क्या होगा कि मुझे इसकी विड्थ दे देनी है 100%, ठीक है। मुझे इसके साथ साथ क्या करना है, जब ये कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा तब मुझे ये करना है कि ये जो मेरा, ये जो मेरा welcome to sign up basically div है, मैं इसको आता हूँ ज़रा और सर्च करता हूँ। सबसे पहले तो विड्थ दी हुई है 40%, मैं क्या करूँगा इसकी विड्थ दे दूंगा 100%, ठीक है। मैं इसकी विड्थ कर दूंगा कितनी, 100%। तो यहाँ पर सिंपल मैं 100% करूँगा तो देखो ये कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। और यहाँ पर अब मैं एक काम करूँगा कि इसको जो पैडिंग है, पैडिंग दूंगा टॉप से, या मैं अलाइन आइटम सेंटर किया हुआ है, बट मैं एक काम करूँगा कि इसको पैडिंग दूंगा, ठीक है। पैडिंग टॉप कितनी, 5 रैम की, ठीक है। तो 5 रैम की जो है वो पैडिंग टॉप आ जाएगी और एक कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। और इसके साथ साथ मैं क्या करूँगा, ये जो मेरा Sign Up फॉर्म डिव है बेसिकली मैं इसको टारगेट करूँगा। मैंने किया इसको टारगेट, यहाँ पर आया, मैंने कंट्रोल एफ पे सर्च किया इसको और इसकी विड्थ थी 60%, तो मैं क्या करूँगा इसकी विड्थ भी कर दूंगा मैं 100%, ठीक है। मैं करूँगा इसकी विड्थ कितनी, हंड्रेड, 100%, ठीक है। तो यहाँ पर देखना ये कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। और इसको मैं दूंगा थोड़ा सा मार्जिन टॉप में, ठीक है। मार्जिन टॉप कितना, 3 रैम का देखता हूँ। तो देखो ये 3 रैम का मैंने मार्जिन टॉप दिया, ये कुछ इस तरीके से देखने को मिल रहा है। और यहाँ पर आके मैं क्या करूँगा, एक काम करूँगा, इसकी जो बॉक्स शेडो है वो हटा, वो हटा दूंगा, ठीक है। अब इसकी बॉक्स शेडो जो है उसकी मुझे नीड नहीं है, तो यहाँ पर जो है वो मैंने बॉक्स शेडो हटा दी है, बट ऐसे नहीं हटेगी, ये मैं बताता हूँ किस तरीके से हटेगी। मुझे सिंपल सब जगह 0 पिक्सल्स करना पड़ेगा क्योंकि वो ऑलरेडी लगी हुई है। तो यहाँ पर मैं सिंपल करूँगा 0 0 और यहाँ पर भी 0 0 0 और 0, ठीक है। तो यहाँ पर देखो हट गई, बॉक्स शेडो हट गई, ठीक है। तो यहाँ पर अब मैं क्या करूँगा, सिंपल यहाँ पर इस तरीके से आऊँगा और यहाँ पर आप लोग देखो बिल्कुल रिस्पॉन्सिव है ये पेज। और यहाँ पर 513 के ऊपर, अच्छा ये जो मेरा डिव है बेसिकली अभी के लिए मैं इसको रेड करता हूँ, ठीक है, जस्ट देखने के लिए। ये देखो रेड है, ठीक है। मैं आता हूँ यहाँ पर और इस स्क्रीन के ऊपर मुझे, मुझे क्या करना है, मैं इसको दोबारा से वाइट करता हूँ। मुझे इसकी विड्थ को कम करना है, ठीक है, मुझे इस इनपुट्स की फील्ड को कम करना है। तो मैं सिंपल मीडिया क्वेरी लगाऊंगा, मीडिया क्वेरी कितने पर, मैक्स विड्थ 445 पर, ठीक है, मैक्स विड्थ four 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 five pixels की अगर होती है तो आप सिंपल क्या करो, जो मेरी इनपुट फील्ड्स हैं बेसिकली यहाँ पर inputs, inputs area, areas box जो है मेरे, ठीक है, मैं यहाँ पर आता हूँ, सर्च करता हूँ इस चीज़ को। इसके अंदर जो मेरे इनपुट है मैंने उसको विड्थ दी हुई है, कितनी मैंने विड्थ दी हुई है 400 पिक्सल्स की, ठीक है। मुझे क्या करना है, जस्ट मुझे यहाँ पर कर देना है 90%, ठीक है, मैं जस्ट 90% करूँगा यहाँ पर, तो यहाँ पर कोई डिफरेंस नहीं है। मैं एक काम करता हूँ यार, मैं 300 पिक्सल्स कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर जो है वो विड्थ अप्लाई नहीं हो रही, मैंने लगाई है मैक्सिमम विड्थ अगर तो होती है 445 पिक्सल्स, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करो, बैकग्राउंड कलर ऐड कर दो, ठीक है। देखते हैं क्या ये अप्लाई हो रहा है, नहीं ये भी जो है वो अप्लाई नहीं हो रहा है इस पे ऊपर, इसका मतलब हम सही टारगेट नहीं कर पा रहे इस चीज़ को। तो यहाँ पर बैकग्राउंड कलर मैंने ये किया हुआ है, फॉन्ट फैमिली पॉपिंस की हुई है, और इसके अलावा यहाँ पर मैंने क्या किया हुआ है, सिंपल मैं इसको डुप्लीकेट करता हूँ। क्या मैंने स्पेलिंग वगैरह में तो कोई मिस्टेक नहीं करती मीडिया क्वेरी लगाते वक्त। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, सिंपल इस चीज़ को यहाँ से कट करता हूँ, मैं इस चीज़ को यहाँ से कॉपी करता हूँ, बेसिकली कट कर रहा हूँ एक तरीके से, और यहाँ पर मैं पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर अब देखते हैं क्या ये अप्लाई होगी या नहीं। ये स्टिल जो है वो 755 पर मैंने की हुई है। मैं यहाँ पर आता हूँ और यहाँ पर करता हूँ, यहाँ पर 455, ठीक है, 455 पर मैं एक काम करता हूँ कि इसकी विड्थ जो है वो 100 पिक्सल्स की करता हूँ, ठीक है। बट ये स्टिल जो है वो अप्लाई नहीं हो पा रही, क्या इशू आया है।
मैं एक काम करता हूँ यार, मैं एक काम करता हूँ 445 पर जो है ये जो मेरा Sign Up बेसिकली मैं इसकी विड्थ को 90% करता हूँ, ठीक है। 19% मैंने कर दिया। मैं देखता हूँ कितनी है ये, ये देखो ये कुछ इस तरीके से आ रही है, ठीक है। और अब मेरे जो इनपुट एरियाज बॉक्स के अंदर जो मेरे इनपुट हैं, ठीक है, इनपुट हैं बेसिकली, यहाँ पर मैं इसको करता हूँ अब कॉपी, और यहाँ पर मैं आता हूँ लास्ट में पेस्ट, और यहाँ पर आ जाएगी विड्थ इसकी 90%, ठीक है। किसकी 90% बोल रहा हूँ मैं, मैं पेरेंट की 90% बोल रहा हूँ, बट ये इसके ऊपर अप्लाई नहीं हो रहा। I don't know ये क्यों अप्लाई नहीं हो रहा, बट यहाँ पर मैं आता हूँ और क्लास फर्स्ट नेम इनपुट, और इसी तरह यहाँ पर मैं एक काम करता हूँ कि जो मेरा फर्स्ट नेम इनपुट है, मैं यहाँ पर आता हूँ, इसकी वेट मैं कर देता हूँ 200 पिक्सल्स, ठीक है। ये अब भी जो है वो अप्लाई नहीं हुआ। मैं sign up component dot C S S के अंदर ही खड़ा हुआ हूँ, बट ये चीज़ जो है वो इसके ऊपर अप्लाई नहीं हो पा रही। मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर आता हूँ और मैं इसकी विड्थ दे देता हूँ कितनी, 90%, ठीक है, 19 नहीं 90%, 90% मैंने की है, और या मैं 100 ही कर देता हूँ यार, 100 ही ठीक ही, 100 ही ठीक थी, सही है। तो यहाँ पर अभी कुछ इस तरीके से आ रहा है, और यहाँ पर अगर मैं आऊँ तो ये कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा, क्योंकि विड्थ जो है वो ओवरफ्लो कर रही है। बट मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ इसको कि विड्थ जो है वो आप कर दो कितनी, विड्थ अगर मैं यहाँ पर रखूँ 300 पिक्सल्स, ठीक है। लेट्स सी, मैं यहाँ पर आता हूँ और यहाँ पर मैं रिफ्रेश कर रहा हूँ, बट इसके ऊपर विड्थ जो है वो अप्लाई नहीं हो रही यार, विड्थ अप्लाई नहीं हो पा रही। यहाँ क्या इशू आ रहा है ये मुझे देखना पड़ेगा ठीक से। तो यहाँ पर मैं अगर देखूँ तो मैंने सिंपल सिंपल से इनपुट्स बनाए हुए हैं और मैंने विड्थ जो है वो सेट की हुई भी है बेसिकली, आप लोग देख रहे होगे यहाँ पर। मैं अगर यहाँ पर 100 पिक्सल्स भी कर रहा हूँ, सही है ना, तो यहाँ पर देखो मैं रिफ्रेश कर रहा हूँ, फिर भी जो है उसके ऊपर अप्लाई नहीं हो पा रहा। तो यहाँ पर मैं 400 ही रहने देता हूँ और मैं यहाँ पर आता हूँ। बाकी डिवाइसेस में तो हमारी रिस्पॉन्सिव है ये चीज़, ठीक है ना, बाकी चीज़ों बाकी डिवाइसेस में तो ये रिस्पॉन्सिव है। यहाँ पर आप लोग देख रहे होगे कि यहाँ पर जो ये रिस्पॉन्सिव है, जस्ट ये इनपुट फील्ड्स की वजह से जो है वो थोड़ा सा इशू हो रहा है, बाकी ये चीज़ जो है हमारी रिस्पॉन्सिव है। तो यहाँ पर अब मैं क्या कर सकता हूँ, अब मैं ये कर सकता हूँ कि इनलाइन स्टाइल ऐड करके देखता हूँ। मैं इनलाइन स्टाइल ऐड करके देखता हूँ यहाँ पर स्टाइल, और यहाँ पर हो जाएगी विड्थ, विड्थ हो जाएगी कितनी, 200 पिक्सल्स की, ठीक है। लेट्स सी, देखो 200 पिक्सल्स की विड्थ हो गई यहाँ पर। बट मुझे क्या करना है, मुझे तो 200 नहीं करनी, मुझे तो 400 ही करनी है। बट यहाँ पर मैं एक काम कर सकता हूँ कि मैं इसको आईडी दे दूँ, all sign up, sign up inputs, inputs, ठीक है, और फर्स्ट लिख देता हूँ यहाँ पर फर्स्ट। और यहाँ पर अगर मैं आऊँ और यहाँ पर मैं सिंपल इस चीज़ को जो है वो यहाँ पर टारगेट करूँ और यहाँ पर जो है मैं हैश डाल देता हूँ, मैं रिफ्रेश करता हूँ और यहाँ पर कहीं मैंने और भी विड्थ तो सेट नहीं की हुई क्या, मैं इसको हटाता हूँ एक मिनट के लिए। मैं एक काम करता हूँ, ये जो मेरा बेसिकली इसका जो पेरेंट है मैं इसको विड्थ देता हूँ 80%, ठीक है। तो देखो ये साइड में है, ठीक है। तो मैं इसको एक काम करता हूँ, इसको मैं कॉपी करता हूँ यहाँ से, कट नहीं कॉपी, कॉपी किया मैंने, यहाँ पर मैंने आया, यहाँ पर मैंने पेस्ट किया, मैं यहाँ पर आता हूँ इंस्पेक्ट करता हूँ और यहाँ पर मैं आता हूँ रिस्पॉन्सिवनेस में, ठीक है। रिस्पॉन्सिवनेस में मैं आया हूँ और यहाँ पर अब मुझे एक काम करना है कि मुझे जो है सबसे पहले तो इसकी बॉक्स शेडो भी जो है वो इस तरीके से करनी है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख रहे हो कि मैंने जहाँ ज़ीरो किया था अभी कुछ टाइम पहले ही, मैंने ज़ीरो पिक्सल्स किधर की थी, मैंने यहाँ पर की थी। इसको कॉपी करता हूँ, यहाँ पर भी पेस्ट, ठीक है, और यहाँ पर भी पेस्ट, ठीक है। अब जो है वो काफ़ी ठीक लग रही है ये चीज़, बिल्कुल ऐप्स वाली लुक आ रही है यार यहाँ पर आप लोग देखो। अच्छा, मुझे, मुझे क्या करना है, मुझे इसकी विड्थ सेट करनी है, बट ये अप्लाई नहीं हो पा रहा। तो मैं एक काम करता हूँ यार, ये जो मेरा इनपुट्स एरिया है ना, बेसिकली मैं, मैं एक काम करता हूँ, ये जो मेरा इनपुट्स एरिया है मैं इसको अभी के लिए बैकग्राउंड कलर सेट करता हूँ फोर फोर्टी फाइव, फिफ्टी फाइव के ऊपर, फोर फिफ्टी फाइव के ऊपर बैकग्राउंड कलर सेट किया मैंने। अब मैं क्या करूँगा, इसको मैं वेट दूंगा, कितनी वेट दूंगा मैं 80%, ठीक है।
मैंने विड्थ दी इसको 80%, और मैं क्या करूँगा इसके अंदर इनपुट्स एरिया बॉक्स के अंदर डॉट इनपुट्स एरिया बॉक्स के अंदर जो मेरे इनपुट हैं, इनपुट हैं उनको विड्थ दे दो आप कितनी, 100%, ठीक है, उनको विड्थ दे दो आप 100%। तो लेट्स सी यहाँ पर देखो ये अप्लाई हुआ है नहीं हुआ। मैं यहाँ पर आता हूँ, मैं लिखता हूँ 200 पिक्सल्स की विड्थ दे दो उसको, तो क्या पिक्सल्स में ये विड्थ देगा नहीं देगा, तो ये जो है ये पिक्सल्स में भी विड्थ नहीं दे रहा। मैं यहाँ पर इंस्पेक्ट करता हूँ, ज़रा इंस्पेक्ट करता हूँ और यहाँ पर मैं विड्थ इंटर करता हूँ, विड्थ, ठीक है, विड्थ में देता हूँ 200 पिक्सल्स, बट यहाँ पर तो ये अप्लाई हो रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है, तो यहाँ पर भी अप्लाई होना चाहिए। अगर यहाँ पर अप्लाई हो रहा है तो मैं सिंपल मैंने क्या किया हुआ है, at the media screen and max width, ठीक है, बट यार ये कुछ ना कुछ तो इशू है जिसकी वजह से जो है ये हमें देखने को मिल रहा है। हालांकि मैंने जो है वो सब कुछ सेट किया हुआ है, ठीक है। मैं एक काम करता हूँ, डॉट एम करके मेन करके जो है बनाता हूँ, ठीक है, और यहाँ पर सिंपल लिखता हूँ जो डॉट मेन के अंदर, जो डॉट मेन के अंदर जो मेरे इनपुट है उनको वेट दे दो 200 पिक्सल्स, बट ये स्टिल वही मुझे जो है वो देखने को मिल रहा है, कोई डिफरेंस नहीं है, कोई डिफरेंस नहीं है इस चीज़ में। तो यहाँ पर मैं एक काम करता हूँ, मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर अब एक और चीज़ है कि आईडी में देता हूँ, आईडी Sign Up फर्स्ट, ठीक है, Sign Up फर्स्ट, ठीक है, Sign Up फर्स्ट मैंने आईडी दी, कॉपी किया। यहाँ पर अगर किसी को पता है कमेंट के अंदर ज़रूर बताना कि ये क्या इशू आ रहा था, ठीक है। हम किसी ना किसी तरीके से इसको ठीक तो कर लेंगे, बट आप लोगों ने बताना है कि ये क्या इशू है, जिसको पता है, पता है ये चीज़, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने सिंपल विड्थ दी है 100 पिक्सल्स, ठीक है। तो यहाँ पर देख रहे हो विड्थ सेट हो चुकी है इसकी, 300 पिक्सल्स में देता हूँ तो मैं 320 कर देता हूँ जस्ट, ठीक है, 320 कर देता हूँ तो 320 कुछ इस तरीके से आ जाएगी। इसके साथ साथ मैं sign up second, sign, sign up third, sign up fourth करके बना लेता हूँ जल्दी से, Sign Up, Sign Up सेकंड, ठीक है, और इसी के साथ साथ कॉपी किया मैंने, यहाँ पर इसको पेस्ट किया, मैं सिंपल लिखता हूँ यहाँ पर Sign Up थर्ड, ठीक है, और इसी के साथ साथ यहाँ पर मैंने इसको पेस्ट किया और यहाँ पर सिंपल लिखता हूँ Sign Up फोर्थ, ठीक है। तो Sign Up सेकंड को मैं कॉपी करता हूँ, यहाँ पर मैं आता हूँ और यहाँ पर मैं इस तरीके से करूँगा, इसी के साथ साथ मैं एक और बार पेस्ट करूँगा, इसी के साथ साथ मैं एक और बार पेस्ट करूँगा, ठीक है। तो मैं अब इसको कॉपी करूँगा जल्दी से थर्ड वाले को, मैं यहाँ पर आऊँगा, यहाँ पर मैंने पेस्ट किया, इसी के साथ साथ मैं यहाँ पर आऊँगा, इसको कॉपी करूँगा और यहाँ पर जल्दी से मैं इसको पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखना सबकी विड्थ जो है वो यहाँ पर सेट हो जाएगी।
और यहाँ पर सबकी विड्थ जो है मैंने 320 पिक्सल्स की जो है वो कर दी है। अब यहाँ पर मैंने इसको विड्थ दी थी 80%, तो मैं 80% नहीं दूंगा इसको विड्थ। यहाँ पर मैं आता हूँ तो यहाँ पर देखो ये कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा और इसका जो बैकग्राउंड है ऑब्वियसली मैं हटा दूंगा, उसकी नीड नहीं है मुझे। तो यहाँ पर देखो ये कुछ इस तरीके से देखने को मिलेंगे, सही है। तो अब मुझे क्या करना है, मुझे इसकी 380 के ऊपर, 380 के ऊपर विड्थ थोड़ी सी और कम कर देनी है। 380 हमारी आई थिंक लास्ट होगी मीडिया क्वेरी इस कंपोनेंट की, सही है। 380 करता हूँ और यहाँ पर मैं एक काम करूँगा कि 380 के ऊपर मैं इसकी विड्थ कर दूंगा 280, ठीक है। 380 पे 280, लेट्स सी। तो यहाँ पर देखो काफ़ी ठीक लग रहा है, बुरा नहीं लग रहा। और यहाँ पर आकर मैं 328 पर मुझे लग रहा है एक और लगानी पड़ जाएगी। 328 पर मैं एक और लगा दूंगा, कोई इशू नहीं है। 328 और यहाँ पर 260, ठीक है, 260 पिक्सल्स बस इनफ है, इससे छोटी स्क्रीन होगी नहीं। तो गैलेक्सी फोल्ड है उसमें भी ठीक लगेगा, ठीक ठाक ही देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इसके ऊपर आकर मैं, इसके ऊपर आकर मैं इसका फॉन्ट साइज भी छोटा करता हूँ। ये जो मेरा क्रिएट एन अकाउंट की हेडिंग है, basically create an account heading, मैं सिंपल लिखता हूँ क्रिएट एन अकाउंट हेडिंग, ठीक है। कॉपी किया, यहाँ पर आया, यहाँ पर सिंपल पेस्ट, ठीक है। फॉन्ट साइज मैं यहाँ पर दूंगा सिंपल कितना, 12 पिक्सल्स का, 12 नहीं 12 ज़्यादा छोटा हो जाएगा, मैं 15 करता हूँ, ठीक है। तो मैंने 15 पिक्सल्स किया यहाँ पर, और यहाँ पर इसका फॉन्ट साइज भी छोटा नहीं हुआ यार। इसको ज़रा एक काम करता हूँ, ठीक है। और इसके अंदर जो मेरा एच टू है मैं ऑलरेडी इसको जो है वो दे चुका हूँ इस तरीके से, तो मैं यहाँ पर आऊँगा 25, ठीक है, या 20। अच्छा सॉरी सॉरी गाइज, वो यहाँ पर जो है वो इशू हो गया कि ये चीज़ जो है वो इसकी नहीं थी, सही है। इसको मैं कॉपी करता हूँ, यहाँ पर मैंने पेस्ट किया और मैं इसका फॉन्ट साइज करूँगा 15 पिक्सल्स, तो आई थिंक ये छोटा हुआ है, तो अभी के लिए इसको ऐसे ही रहने देते हैं। देखो 280 पे आके कुछ इस तरीके से हो रहा है, बाकी ये सही है, ठीक है। तो अभी इस तरीके से इसको रहने देते हैं और यहाँ पर हमारा ये बिल्कुल परफेक्टली काम कर रहा है। अब हम क्या करते हैं, हम जो है वो Login पेज को स्टाइल कर लेते हैं। यहाँ पर मैं आ जाता हूँ Login के ऊपर, और Login के ऊपर अब मुझे क्या करना है, मुझे करना है सबसे पहले तो इंस्पेक्ट, ठीक है। इंस्पेक्ट मुझे करना है और इंस्पेक्ट मुझे करना है कुछ इस तरीके से, और यहाँ पर मैं इसके ऊपर मीडिया क्वेरी लगाऊंगा 931 के ऊपर, ठीक है। 931 के ऊपर मैं मीडिया क्वेरी लगाने वाला हूँ। तो यहाँ पर मैं आ जाऊँगा, सिंपल क्लोज करूँगा इन दोनों को, और मैं आ जाऊँगा कहाँ पर, Login कंपोनेंट के अंदर, ठीक है। अच्छा, अब ये जो Login कंपोनेंट है ये मिलेगा कैसे बेसिकली, तो ये रहा बेसिकली, ये रहा, सामने नहीं मिल गया, सामने मिल गया, वरना मैं सर्च करने वाला था इस चीज़ को, ठीक है। चलो ठीक है, तो अब मैं सिंपल आता हूँ, यहाँ पर सिंपल लिखता हूँ रिस्पॉन्सिव Login कंपोनेंट, ठीक है, रिस्पॉन्सिव Login कंपोनेंट, ठीक है, ठीक हो गया। अब मुझे यहाँ पर क्या करना है, सबसे पहली मीडिया क्वेरी लगने वाली है, media query media screen max width कितनी है, मैक्स विड्थ, मैक्स विड्थ है मेरी 931, ठीक है, 931। तो मैं सिंपल लिख देता हूँ मैक्स विड्थ मेरी है 931 पिक्सल्स अगर, तो तब क्या करो, तब ये करो कि ये जो वेलकम टू Login की हेडिंग है बेसिकली इसको थोड़ा सा छोटा कर दो, ठीक है, सही है। मैं यहाँ पर आता हूँ और यहाँ पर मैं इस तरीके से कॉपी करूँगा इसको, यहाँ पर आऊँगा, यहाँ पर मैंने सर्च किया और ये मिल गया मुझे एच टू, ठीक है। मैं यहाँ पर आ जाता हूँ नीचे, यहाँ पर क्लिक करोगे तो नीचे आ जाओगे। मैं यहाँ पर सिंपल लिखता हूँ 35 पिक्सल्स, ठीक है, 35 थोड़ा छोटा हो जाएगा। मैं यहाँ पर आता हूँ तो देखो कुछ इस तरीके से हो जाएगा। मैं आता हूँ यहाँ पर 809 पर, 809 पर मैं 30 कर देता हूँ जस्ट 809 के ऊपर, ठीक है। उसके बाद जो है हम इसको कॉलम में लेंगे 809, 809 30, सही है। तो यहाँ पर मैं सिंपल 30 किया मैंने, तो देखो ये कुछ इस तरीके से आ जाएगा। और इसके बाद मैं 759 के ऊपर इसको कॉलम में ले आऊँगा, ठीक है। 759 के ऊपर मैं इसको कॉलम में लाने वाला हूँ, तो यहाँ पर सिंपल मैं लिखूँगा 759, 759, और यहाँ पर मैं इस चीज़ को हटाऊँगा और यहाँ पर मैं आऊँगा और यहाँ पर इनका जो login up, login up page है, ठीक है, इसको मुझे कॉलम में लेके आना है, ये जो मेरा डिव है। तो मैं सिंपल इसको क्या करूँगा, मैं इसको भी उठा लूँगा, इसको भी उठा लूँगा और इसको भी उठा लूँगा, ठीक है। तो मैंने सिंपल इसको क्या करना है, क्योंकि हम पहले भी देख के आए, इसको सिंपल फ्लेक्स डायरेक्शन कॉलम करना है हमने, ठीक है। कॉलम किया, इसको मैंने विड्थ देनी है 100% की, ठीक है, और इसको मैंने विड्थ देनी है हंड्रेड परसेंट की, ठीक है। तो अभी देखना क्या होगा, सेवन फिफ्टी नाइन के ऊपर ये मीडिया क्वेरी नहीं लगी, ठीक है। अच्छा, इसलिए नहीं लगी क्यों, क्योंकि हमने जो है वो इधर पिक्सल्स नहीं लिखा, ठीक है। तो यहाँ पर सिंपल मुझे लिखना है पिक्सल्स और यहाँ पर मैं आता हूँ सिंपल सेवन फिफ्टी नाइन पर, तो देख रहे हो कुछ इस तरीके से आ जाएगा, सही। अच्छा, अब मुझे क्या करना है, मुझे सिंपल आना है Sign Up कंपोनेंट के अंदर और सी एस एस की फाइल में, और यहाँ से मैं सिंपल इसका बॉक्स शेडो कॉपी करूँगा, copy copy this box shadow. अच्छा, ये तो शॉपिंग कंपोनेंट है, सॉरी, मैं आऊँगा सॉरी यहाँ पर Sign Up कंपोनेंट में, ठीक है। तो ये वाली मैं भी बोलूँ वो छोटी लग रही है बॉक्स शेडो क्योंकि हमारी ज़्यादा थी, तो यहाँ से मैंने कॉपी किया, मैं login component dot C S S में आ चुका हूँ, यहाँ पर मैंने पेस्ट किया, यहाँ पर मैंने इसको पेस्ट किया, ठीक है। अच्छा, अब इसको मैं देता हूँ पैडिंग टॉप फाइव एम की, ठीक है। तो मैंने इसको पैडिंग टॉप दी फाइव एम की, कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। और इसके अलावा मैं इसको देता हूँ मार्जिन टॉप, ठीक है, मार्जिन टॉप थ्री एम का, लेट्स सी, तो ये कुछ इस तरीके से आ जाएगा, ठीक है। तो अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर सिंपल इस तरीके से इसको देख लेता हूँ और यहाँ पर अब 442 पे मेरी मीडिया क्वेरी लगेगी, जिसमें इसकी जो विड्थ है वो थोड़ी सी छोटी होगी, 442, ठीक है। तो यहाँ पर सिंपल मैं आता हूँ, सिंपल लिखता हूँ at the rate media, media screen and max width, maximum width अगर तो मैक्सिमम विड्थ अगर तो 442 पिक्सल्स हो जाती है, तब क्या करना है, तब ये करना है कि जो हमारी इनपुट्स हैं बेसिकली Login के टाइम पे जो इनपुट्स हैं ईमेल और पासवर्ड की, उसको आपने विड्थ को छोटा कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर सिंपल मैं यहाँ पर आऊँगा और यहाँ पर लिखूंगा simple ID login, login first input field, इस तरीके से आप लिख सकते हो। और यहाँ पर मैं आईडी दे देता हूँ, ID login second input field, copy, यहाँ पर पेस्ट, ठीक है। और यहाँ पर सिंपल विड्थ मुझे कम करनी है तो मैं विड्थ कर दूंगा 300 पिक्सल। लेट्स सी कि कम हुई है इसकी विड्थ या नहीं, तो यहाँ पर देख लेते हैं। मैं 442 पे, हाँ विड्थ कम हुई है, ठीक है। तो विड्थ कम हुई है, मुझे क्या करना है, मुझे इसके साथ साथ ये जो इसकी विड्थ है, इसकी जो विड्थ है बेसिकली इसकी विड्थ, इसको भी छोटा करना है, ठीक है। मैं कुछ इस तरीके से करूँगा, ठीक है। तो ये मैंने दोनों की विड्थ जो है वो छोटी कर दी, कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। और यहाँ पर आऊँगा और मैं यहाँ पर देख लेता हूँ कि 352 के ऊपर मेरी मीडिया क्वेरी लगेगी। नेक्स्ट 352 के ऊपर क्या होगा, या मैं उससे छोटा करता हूँ थोड़ा, हाँ मेरी मीडिया क्वेरी लगेगी 327 पर, ठीक है। 327 के ऊपर क्या होने वाला है मैं आपको बताता हूँ। 327 के ऊपर ये होगा सिंपल 327, और 327 के ऊपर ये होने वाला है कि जो हमारी विड्थ है वो थोड़ी सी और कम हो जाएगी, ठीक है, 280। देखते हैं 327 के ऊपर हमारी विड्थ जो है वो 280 हो जानी चाहिए। वो इसलिए नहीं हो रही क्योंकि हमने पिक्सल्स नहीं लिखा, ठीक है। तो यहाँ पर देखो ये और छोटी हो गई है, मज़ीद छोटा करना चाहो तो वो भी कर सकते हो। 304 पे एक और मीडिया क्वेरी लगा दो, 304 पे मैं मीडिया क्वेरी लगा देता हूँ। 304 पर कर दो 260 की, 260 पिक्सल्स की कर दो। तो इससे छोटा ठीक, इससे छोटा नहीं होगा, ठीक है, इतना ठीक है। तो हमारा Login कंपोनेंट जो है वो बिल्कुल परफेक्टली जो है वो यहाँ पर काम कर रहा है। मैं यहाँ पर आऊँ तो ये कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा टैबलेट स्क्रीन के ऊपर, और यहाँ पर मैं आऊँगा तो मोबाइल स्क्रीन में कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा, और यहाँ पर मैं आऊँगा तो कुछ इस तरीके से, और यहाँ पर अगर मैं Sign Up के ऊपर आऊँगा तो Sign Up भी जो है हमें कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा, जो कि अभी काफ़ी जो है वो ठीक लग रहा है, सही है। तो अब हम लोगों ने नेक्स्ट वीडियो में क्या करना है, हमारा जो सिंगल प्रोडक्ट पेज है बेसिकली उसको हमें रिस्पॉन्सिव करना है। तो आज इस वीडियो के लिए इतना ही guys, thank you so much guys for watching this video. अगर अभी तक प्लेलिस्ट को एक्सेस नहीं किया, यहाँ क्लिक करके बुकमार्क कर लो, डन पे क्लिक कर लो ताकि आपके पास सेव हो जाए ये प्लेलिस्ट। आज इस वीडियो के लिए इतना ही guys, thank you so much guys for watching this video and I will see you next video. Take care.